अस्सलाम my dear students. तो फिर बच्चों, आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ class second English chapter number three that's what friends are for. इस चैप्टर को हमने पढ़ लिया था, तो फिर आज हम करेंगे इसके एक्सरसाइज। तो फिर सबसे पहला हमें दिया हुआ है match the animals in A with their words in B. हमें क्या करना है, यहाँ पे ए वाले साइड में हमें कुछ एनिमल्स के नाम दिए गए हैं, ठीक है। ये जो जैसे three doors, birds, lion, opossum, ये सब कौन था, जैसे कि हमने इस स्टोरी में देखा था कि ये सब एक जानवर थे, ठीक है। जैसे थ्री डोर्स एक जानवर था, बर्ड्स जो था वो भी एक एनिमल्स था, लॉयन भी था एक एनिमल्स, ओपोसम ये भी था एक एनिमल्स। तो फिर हमें इन एनिमल्स को क्या करना है, इन्होंने जो जो वर्ड्स बोला था हमें उनके साथ इनको मिलाना है। जैसे बी में हमें दिया हुआ है brings the cousin to three door, I have hurt my leg, why don't you fly, I will show how to roar. ये सब दिया हुआ है, हमें इनको इनसे मिलाना है कि ये जो वर्ड्स है ये किसने बोला था। तो फिर सबसे पहले हम देखेंगे कॉलम ए में हमें क्या दिया हुआ है, थ्री डोर। अब ये जो थ्री डोर था वो कौन था, जैसे कि अगर आप लोगों ने थोड़ा सा स्टोरी पढ़ाते वक्त ध्यान दिया होगा तो फिर जो थ्री डोर था वो कौन था, एलिफेंट था। अब ये जो थ्री डोर था उसने क्या बोला था, ठीक है, उसने बोला था कि I have hurt my leg, मैंने अपने मेरे जो पैर में वो क्या लगा हुआ है, चोट लग गया है, ठीक है। ये किसने बोला था, एलिफेंट यानी कि थ्री डोर ने बोला था। दी बार्ड, अब जो बार्ड था उसने क्या बोला था, why don't you fly, तुम उठ क्यों नहीं रहे हो। लॉयन, जो कि लॉयन था, लॉयन ने क्या बोला था, I will show you how to roar, मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि कैसे दहाड़ते हैं, ठीक है, यानी कि कैसे गुर्राते हैं। ओपिसम, जो ये ओपिसम हमने देखा था कि ओपिसम किस एनिमल्स को बोलते हैं, ओपिसम इस वाले एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं, ओपिसम बोलते हैं, ठीक है। तो फिर इसने क्या बोला था, bring the cousins to three door, cousins की थ्री डोर को हम कज़न के पास लाते हैं, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। जैसे थ्री डोर है, थ्री डोर ने बोला था I have hurt my leg, मेरे पैरों में क्या लगा हुआ है, चोट लगा हुआ है, यानी कि ये ए से क्या होगा, हमारा बी वाला मैच होगा। But why don't you fly, तुम उठ क्यों नहीं रहे, तुम उठ क्यों नहीं पाते हो, ठीक है, तुम उठ क्यों नहीं रहे हो। ये किसने बोला था, बार्ड्स ने बोला था। <clears throat> इसका बी से कौन सा हम मिलाएंगे, सी पार्ट वाला, लॉयन। अब जो ये लॉयन था, लॉयन ने क्या बोला था, डी वाला, I will show how to roar, ठीक है। अब ये जो ओपिसम था, bring cousin to the three door, हम कजन्स के थ्री डोर को, ठीक है, यानी कि हम जो थ्री डोर है उसकी कज़न को हम किसके पास लाते हैं, थ्री डोर के पास लाते हैं। तो फिर कल हम इसके क्वेश्चन आंसर्स वगैरह करेंगे। मुझे उम्मीद है बच्चों आप लोग अच्छे से लिख रहे होंगे, अपने कॉपीज़ भी बना रहे होंगे। आज के लिए खुदा हाफिज़।